बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम student, welcome to this video. इस वीडियो में excretion in animals के टॉपिक को डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करते हैं पहले टॉपिक से जो कि है excretion in hydra. हाइड्रा का नाइट्रोजनस वेस्ट अमोनिया होता है, इसका एक्सक्रीटरी ऑर्गन नहीं होता। हाइड्रा के पास दो लेयर होती हैं, एक एक्सटर्नल और एक इंटरनल। तो इसमें excretion होती है by the help of diffusion, क्योंकि एक्सक्रीटरी ऑर्गन इसमें प्रेजेंट नहीं होता, और इसमें गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी भी प्रेजेंट होती है। अच्छा, अब इसमें डिफ्यूजन का प्रोसेस कैसे होता है, आप लोग स्क्रीन पे एक डायग्राम देख रहे हैं कि एक्सटर्नल लेयर से एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट या एक्सक्रीटरी जो फ्लूइड है वो डिफ्यूज आउट होकर बाहर चला जाता है, और जो एक्सक्रीटरी फ्लूइड इंटरनल लेयर में होता है वो गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी में जाता है, फिर वहाँ से माउथ की ओपनिंग के ज़रिए एक्सक्रीट हो जाता है। हाइड्रा के पास एक ही ओपनिंग होती है माउथ की, जहाँ से फूड आता है और एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट एक्सक्रीट होता है। हाइड्रा बिलोंग करता है फाइलम नाइडेरिया को, जो कि डिप्लोब्लास्टिक होते हैं। नेक्स्ट है excretion in planaria. Planaria phylum Platyhelminthes को बिलोंग करता है, जिन्हें फ्लैटवॉर्म भी कहा जाता है। ये ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। इसके पास एक्सक्रीटरी कैनाल होती है जिसकी दो ओपनिंग होती हैं। पहले तो ये देख लेते हैं एक्सक्रीटरी कैनाल होती क्या है। डायग्राम में देख लें आप लोग, लॉन्गिट्यूडनली रन कर रही है बॉडी के अंदर, दोनों साइड पे एक्सक्रीटरी कैनाल है। एक्सक्रीटरी कैनाल के पास दो ओपनिंग होती हैं, एक आउटसाइड जिसे कहते हैं एक्सक्रीटरी पोर, जो कि excretion का काम करती है, और एक होती है इनसाइड ओपनिंग जिसे फ्लेम सेल कहा जाता है, जो कि ऑस्मो रेगुलेशन और रीअब्जॉर्प्शन का काम करता है। फ्लेम सेल का दूसरा नाम है प्रोटोनेफ्रीडिया। फ्लेम सेल को फ्लेम सेल क्यों कहते हैं? क्योंकि इसका स्ट्रक्चर जो है बल्ब की तरह होता है, इस वजह से इसको फ्लेम सेल कहा जाता है। फ्लेम सेल के पास सीलिया होता है और न्यूक्लियस होता है। सीलिया का काम होता है रीअब्जॉर्प्शन कराना, तो बॉडी में से फ्लूइड फ्लेम सेल के पास जाएगा, वहाँ से वहाँ पर रीअब्जॉर्प्शन होगी, ऑस्मो रेगुलेशन का प्रोसेस होगा, उसके बाद जो एक्सक्रीटिव प्रोडक्ट है वो एक्सक्रीटिव कैनाल में जाएगा, देन एक्सक्रीटिव पोर्स के ज़रिए एक्सक्रीट आउट हो जाएगा। अब planaria में वो वाले एनिमल्स आते हैं जो कि पैरासाइटिक हैं, यानी कि फाइलम प्लेटीहेलमिन्थिस के वो एनिमल जो पैरासाइटिक हैं, जैसे कि flatworm. Flatworm have isotonic environment to body fluid, इस वजह से वहाँ फ्लेम सेल के दो काम होते हैं, एक ऑस्मो रेगुलेशन और excretion करवाना, जबकि planaria में एक काम था ऑस्मो रेगुलेशन, और फ्लैटवॉर्म में excretion ऑस्मो रेगुलेशन दोनों आ जाएंगे। नेक्स्ट है excretion in earthworm. Earthworm phylum Annelida को बिलोंग करता है। ये ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, इनके पास कैविटी होती है जिसको सिलोम कहा जाता है और फ्लूइड को कहा जाता है सिलोमिक फ्लूइड। इनका एक्सक्रीटिव ऑर्गन है मेटानेफ्रीडिया। मेटानेफ्रीडिया excretion का भी काम करता है और ऑस्मो रेगुलेशन का भी। मेटानेफ्रीडिया सेगमेंटली अरेंज होते हैं, यानी कि हर सेगमेंट के अंदर एक एक मेटानेफ्रीडिया होता है। मेटानेफ्रीडिया की दो ओपनिंग होती हैं, एक इनर और एक आउटर। इनर ओपनिंग को नेफ्रोस्टोम कहते हैं। नेफ्रोस्टोम के पास सीलिया होते हैं जो कि रीअब्जॉर्प्शन का काम करते हैं। जब सिलोमिक फ्लूइड आता है तो यहाँ पर रीअब्जॉर्प्शन होती है, उसके बाद जो आगे का आ, बाकी जो एक्सक्रीटिव प्रोडक्ट होता है वो आगे चला जाता है मेटानेफ्रीडिया में। मेटानेफ्रीडिया के पास कुछ सेल होते हैं, अगर रीअब्जॉर्प्शन के बावजूद भी कुछ चीज़ें बॉडी के अंदर जो टॉक्सिक रह गई हैं तो वो सिक्रीशन के ज़रिए मेटानेफ्रीडिया ट्यूब के अंदर आती हैं, और उसके बाद नेफ्रीडियोपोर जो ओपनिंग होती है आउटसाइड की तरफ, उसके उससे जो है ये एक्सक्रीट हो जाता है।
नेफ्रिडियोपोर से पहले एक रीजन आता है जो कि डायलेटेड एरिया होता है, जिसको यूरिनरी ब्लैडर कहा जाता है, जिसके अंदर यूरिन स्टोर होता है और उसके बाद नेफ्रिडियोपोर से एक्सक्रीट होता है। आखिरी है excretion in cockroach. Cockroach phylum Arthropoda को बिलोंग करते हैं, ये इंसेक्ट होता है, इनका एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट यूरिक एसिड होता है और एक्सक्रीटरी ऑर्गन मेल्फीजियन ट्यूब्यूल होता है। Malpighian tubule arise from the junction of midgut and hindgut. Midgut और हाइंडगट के जंक्शन से स्टार्ट होता है, यानी कि मिडगट जहाँ ख़त्म हो रहा हो और हिंडगट जहाँ से स्टार्ट हो रहा हो वहाँ से ये चीज़ मेल्फीजियन ट्यूब्यूल अराइज होती है। cockroach के पास ओपन टाइप सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। इसका मतलब ये होता है कि इनका जो ब्लड होता है और लिम्फ होता है दोनों मिक्स हो जाते हैं, इस वजह से इसको कहते हैं हीमोलिम्फ। और मेल्फीजियन ट्यूब्यूल के इर्द गिर्द जाहिर सी बात है वो हीमोलिम्फ जो है घूम रहा होता है, सर्वाइव कर रहा होता है। और मेल्फीजियन ट्यूब्यूल के ऊपर कुछ सेल होते हैं जो कि रीअब्जॉर्प्शन का काम करते हैं। रीअब्जॉर्प्शन के बाद जो बाकी का फ्लूइड होता है एक्सक्रीटरी, वो आगे रेक्टम में जाकर स्टोर हो जाता है in the form of uric acid. और यूरिक एसिड जो है रेक्टम में स्टोर इसलिए होता है क्योंकि वहाँ से वाटर की रीअब्जॉर्प्शन होती है, क्योंकि इंसेक्ट को वाटर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। आफ्टर रीअब्जॉर्प्शन यूरिक एसिड काफ़ी ज़्यादा ड्राई फॉर्म में आ जाता है, उसके बाद ये एक्सक्रीट हो जाता है। यहाँ पर excretion in animal ख़त्म होता है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर कोई सवाल हो तो कमेंट सेक्शन में आप लोग पूछ सकते हैं।